My dear friends, welcome you in Dhara classes. BA 1st semester Hindi kavya का दूसरा भाग, तुलसीदास, Goswami Tulsi Das mul path का दूसरा भाग मैं आपको बताने जा रहा हूं। प्यारे मित्रों, दूसरे भाग की व्याख्या दोहा संख्या 4 से आप समझेंगे। प्यारे मित्रों, इसके पूर्व मैंने आपको दोहा संख्या 1 से लेकर के 3 तक की व्याख्या को बताया था। अब हम दोहा संख्या 4 से आपको व्याख्या बताने का प्रयास करूंगा। प्यारे मित्रों, देखेंगे यहाँ पर, लोभ न राम ही राज कर, बहुत भरत पर प्रीत। आपने देखा है कि राजा दशरथ को बार-बार कैकेयी जब एक ही लक्ष्य की ओर साधती है वर देने के विषय में, तो राजा दशरथ अपनी बात को किस प्रकार से रख रहे हैं राम के पक्ष में, जो कुछ कैकेयी ने उनसे वार्ता की है। तो देखेंगे प्यारे मित्रों, राजा दशरथ कह रहे हैं इस बात को कि लोभ न राम ही राजु कर, बहुत भरत पर प्रीत। अर्थात राम को राज्य का लोभ नहीं है और भरत पर उनका बड़ा ही प्रेम है, अर्थात भरत से उनका बहुत ही लगाव है। ये कौन कह रहा है? दशरथ जी कह रहे हैं। किसके विषय में कह रहे हैं? रामचंद्र जी के विषय में कह रहे हैं, राम के विषय में कह रहे हैं। प्यारे मित्रों, मैं बड़ छोट विचार जिय, करत रहो नृपनीत। नृपनीत ध्यान देंगे यहाँ पर, वो कह रहे हैं राजा दशरथ जी कि मैं, मैं ही अपने मन में बड़े छोटे का विचार करके राजनीति का पालन कर रहा था। ध्यान देंगे इस दोहे पर कि मैं बड़ छोट विचार जिए, मैं अपने मन में, मैं अपने हृदय से बड़े छोटे का विचार कर करके करत रहो नृपनीत, अर्थात मैं एक राजा के रूप में राजनीति का पालन कर रहा था। प्यारे मित्रों, इस तरह से राजा दशरथ कह रहे हैं, अर्थात बड़े को राजतिलक देने जा रहा था, अर्थात मैं क्या कर रहा था, अपने नृपनीति के अनुसार मैं बड़े को राजतिलक देने जा रहा था, अर्थात राम को राजतिलक देने जा रहा था, इसमें कोई और बिंदु नहीं था। प्यारे मित्रों, इस तरह से राजा दशरथ कैकेयी से कह रहे हैं राम के विषय में। अब आप चौपाई पे आएंगे। चौपाई देखें यहाँ पर, राम शपथ सत कहूँ सुभाऊ, राम शपथ सत कहूँ सुभाऊ, राम मात कछु कहूँ न काऊ।
राम की सौ बार सौगंध खाकर मैं कहता हूं, राम शपथ सत, सत का मतलब होता है सौ, राम शपथ सत कहाँ स्वभाव। राजा दशरथ जी कह रहे हैं कि राम की सौ बार सौगंध खा करके, शपथ खा करके मैं स्वभाव से ही कहता हूँ। कहाँ स्वभाव, कहाँ स्वभाव का मतलब मैं अपने स्वभाव से, अपने विचार से कहता हूँ कि क्या कहता हूँ, राम मातु कछ कहो न काऊ, कि राम की माता, राम की माता का नाम कौशल्या था प्यारे मित्रों, तो राम की माता कौशल्या ने इस विषय में मुझसे कभी कुछ नहीं कहा कि किसको राज दिया जाए, राज तिलक किसकी कराई जाए, राम की कराई जाए या लखन की कराई जाए या भरत की कराई जाए या शत्रुघ्न की कराई जाए। इस विषय में किसी ने मुझे कोई सलाह नहीं दी है। यह बात कौन कह रहा है? राजा दशरथ कैकेयी से कह रहे हैं प्यारे मित्रों, राम मातु कछ कहो न काऊ, कि आप ये मत समझें, इस भ्रम में मत रहें कि राम की माँ ने मुझ पर दबाव दिया है या राम की माँ ने राम के विषय में कहा है कौशल्या ने कि उनका राज तिलक होना चाहिए, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं यह स्वतः ऐसा सोच रहा था एक राजनीतिक विचारधारा से, अवश्य ही मैंने उसमें बिना पूछे यह सब किया है, इसी में मेरा मनोरथ खाली हो गया है। ध्यान देंगे, सब कुछ कीन तो ही बिन पूछे, अर्थात मैं बिना ही आपसे कुछ पूछे हुए इस बात को विचार में लाया। ध्यान देंगे प्यारे मित्रों, राजा दशरथ इस बात को कह रहे हैं कि अवश्य ही मैंने तुमसे बिना पूछे यह भाव, यह विचार किया, ऐसा सोचा। तेहिते परो मनोरथ छूटे, इसी से मेरा मनोरथ खाली गया। मनोरथ का मतलब मेरी इच्छा, मेरा मनोविचार जो मैंने सोचा था, इसी से खा-, शायद खाली गया, क्योंकि इसके विषय में मैंने आपसे कभी प्रश्न नहीं किया, पूछा नहीं। प्यारे मित्रों ध्यान देंगे, बड़ी ही मार्मिक कि रिस परिहर, रिस परिहरु अब मंगल साजू, अर्थात अब क्रोध छोड़ दें और मंगल साज सजा। अर्थात कैकेयी को कह रहे हैं इस बात को कि ऋष परिहर, अर्थात ऋष का क्या करो, त्याग कर दो, क्रोध का त्याग कर दो। अब मंगल साजू, अब मंगल साजू का मतलब मंगल साज सजा दो, अर्थात मंगल करने का, अर्थात मंगलमय रूप बना लो, अर्थात पूरी तरह से अब, अब जो है मंगलमय कार्य के लिए तत्पर हो जाओ। ये बात कौन कह रहा है? दशरथ कह रहे हैं। किससे? कैकेयी से कह रहे हैं। प्यारे मित्रों, कछु दिन गए भरत युव राजू, कुछ ही दिनों बाद भरत युवराज हो जाएंगे।
जैसे राजा अगर राम को बनाया जाता है तो युवराज कौन बनेगा? भरत। तो यहाँ पर देखेंगे, कछु दिन गए भरत युवराजू, अर्थात कुछ ही दिन बीतते ही भरत को क्या हो जाना है? युवराज बन जाएंगे, अर्थात वो युवराज हो जाएंगे। ऐसा संदेश दे रहे हैं दशरथ रानी कैकेयी से। ध्यान देंगे मित्रों, एक ही बात मोहि दुख लागा। आगे क्या कह रहे हैं कि एक ही बात का मुझे दुख लगा है, एक ही बात मुझे कष्टकारी लगी है कि बर दूसर असमंजस मांगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन प्यारे मित्रों, ध्यान देंगे। यहाँ पे भाव से भरा हुआ विचार व्यक्त कर रहे हैं कि एक ही बात मुझे बुरी लगी है, एक ही बात का मुझे दुख है, खेद है, तूने दूसरा वरदान बड़ी अड़चन का मांगा है, अर्थात जो दूसरा वरदान है यह असमंजस से भरा हुआ मांग लिया तुमने। दशरथ जी कह रहे हैं कैकेयी से। प्यारे मित्रों ध्यान देंगे, आगे देखेंगे, अजहू हृदय जरत तेहि सा आचा, अजहू हृदय जरत तेहि आचा, ऋषि परिहास की साचहु साचा। देखिए दशरथ जी कह रहे हैं कि उसकी आंच से अब भी मेरा हृदय जल रहा है, जो तुमने मांगा है, जो मैंने सुना है, उस बात को लेकर के अब भी मेरा हृदय, अजहू हृदय जरत तेहि आचा, अर्थात उस आंच से, उस प्रचंड क्रोध से युक्त, अर्थात प्रचंड मांग से जो तुम्हारी मांग थी, जो तुमने वर मांगा था, उससे आज भी, अभी भी मेरा हृदय जल रहा है। ऋषि परिहास की साचहु साचा, ये ध्यान देंगे कि ऋषि परिहास की साचो साचा, अर्थात ये जो आपसे लगाव है क्रोध में अथवा सचमुच ही वास्तव में सच्चा है, अर्थात जो इस तरह से तुम बातें कह रही हो, जो तुमने कहा है, राजा दशरथ देखिए किस प्रकार से अपनी बात को रख रहे हैं प्यारे मित्रों, कि यह जो तुम्हारी हमारी जो है दिल लगी है, जो प्रेम है, तो क्या तुमने क्रोध में अथवा सचमुच में ही वास्तव में ही सच्चा है जो तुमने कह दिया है, जिस बात को तुमने कहा है, क्या वो सचमुच सच्ची है? प्यारे मित्रों ध्यान देंगे। कहूं तज, देखेंगे इस लाइन को, कहूं तज रोष राम अपराधु, अर्थात क्रोध को त्याग करके, कहूं तजी रोष राम अपराधु, सबको कहे राम सुट साधु। प्यारे मित्रों ध्यान देंगे, राजा दशरथ कह रहे हैं कि क्रोध को त्याग कर राम का अपराध तो बताओ। कहूं तजी रोष राम अपराधु, कि राम ने क्या अपराध कर डाला है, उस अपराध को तुम बताइए। सबको कहे राम सुट साधु, सभी कह रहे हैं, सब कोई कह रहा है, पूरा परिजन कह रहा है, पूरा समाज कह रहा है, कहते हैं कि राम बड़े ही क्या हैं, साधु हैं, साधु प्रवृत्ति के हैं।
साधु का मतलब सज्जन, साधु का मतलब पूरी तरह से एकनिष्ठ होना। प्यारे मित्रों, तो सारा समाज तो कह रहा है कि राम एक साधु हैं, फिर भी यदि कोई अपराध उनसे हुआ हो तो तुम उस अपराध को त्याग कर राम का अपराध बताओ। वो क्या हुआ है जो उसको तुम सोच रही हो, उस अपराध को तुम राम का मुझे बताओ। ध्यान देंगे प्यारे मित्रों, आगे बताया है कि तुमहु तुहू स्वभाव अरिह अनुकूला, तू स्वयं भी राम की सराहना करती रही है। तुहू स्वभाव अरिहि अनुकूला सो किम करिहि माति प्रतिकूला। अर्थात वो कह रहे हैं कि तू स्वयं भी राम की सराहना करती और उन पर स्नेह किया करती थी। यह बात दोहरा रहे हैं, यानी भूतकाल की बात या वर्तमान की बात को राजा दशरथ कैकेयी के समक्ष रख रहे हैं कि तुम भी तो राम की सराहना करती थी और उन पर स्नेह किया करती थी। ध्यान देंगे प्यारे मित्रों, अब यह सुन करके मुझे संदेह हो गया है, राजा दशरथ अपनी बात कह रहे हैं कि तुम्हारी प्रशंसा और स्नेह कहीं झूठा तो ना था। अर्थात तुम जितना स्नेह करती थी राम से, इतना प्रेम करती थी, सराहना करती थी, उनकी बड़ाई करती थी, तो मुझे इस बात को सुन करके मुझे संदेह हो रहा है। राजा दशरथ कह रहे हैं कि कहीं तुम झूठी प्रशंसा और स्नेह तो नहीं कर रही थी राम के प्रति। कहने का भाव प्यारे मित्रों यही है यहाँ पर, जिसका स्वभाव शत्रु को भी अनुकूल है, अर्थात जिसका स्वभाव कैसा है, शत्रु से भी अनुकूल है, और वो माता के प्रतिकूल आचरण क्यों करेगा, इस तरह से भाव यहाँ पर प्रकट हो रहा है। प्यारे मित्रों देखेंगे यहाँ पर कैकेयी और राजा दशरथ के बीच में वार्ता चल रही है, आपस में बातें चल रही हैं। प्रसंग है राम के विषय का कि राम को चौदह वर्ष का वनवास और भरत को राज तिलक। इसी प्रसंग पर सारी बातें आगे बढ़ रही हैं। तो अब हम देखेंगे जो दो, दोहा, अगला दोहा आपका है दोहा संख्या बत्तीस। इसमें आप देखेंगे, इसमें भी यही बात बताई गई है कि राजा दशरथ कैकेयी को समझा रहे हैं। समझाने का ही कार्य यहाँ पर बताया जा रहा है कि राजा दशरथ कैकेयी को पूर्ण रूप से समझाने का प्रयास कर रहे हैं। तो देखेंगे ये आपका जो दोहा है, प्रिया हास रिस परिहरि परिहरहि मातु विचार विवेक, जहि देखो अब नयन भरि भरत राज अभिषेक। देखिए प्यारे मित्रों, दशरथ जी यहाँ पर कह रहे हैं कि प्रिया हास ऋषि परिहरहि मातु विचार विवेक। हे प्रिय, हे कैकेयी प्रियतमा, प्रियात्मा, प्रिया हास रिस परिहरि हरहि, अर्थात हंसी को और क्रोध छोड़ दें। प्रिया हास रिस परिहरहि मात विचार विवेक, अर्थात आप हंसी और क्रोध को छोड़ दें और विवेक से उचित विचार कर वर मांग। जो भी मांगना है वो विवेक पूर्वक आप अपने वर को मांगें। मातु विचार विवेक, बहुत विचार करके मांगें, जिससे देखेंगे यही देखो अब नयन भरी भरत राज अभिषेक, जिससे अब मैं नेत्र भर करके भरत का राज अभिषेक देख सकूं। प्यारे मित्रों ध्यान देंगे, राजा दशरथ कैकेयी की बातों को पुनः रिपीट कर रहे हैं, दोहरा रहे हैं कि मैं भरत को ही राज्याभिषेक करने का विचार बना चुका हूं, परंतु जो दूसरा वर कैकेयी ने मांगा था राम के विषय में कि उनको चौदह वर्ष का वनवास, यही बातें आगे सामने आएंगी। प्यारे मित्रों, कैकेयी इस बात को कभी-कभी हंसी में भी करती है और कभी-कभी क्रोध क्रोधातुर होकर के भी कहती है राजा दशरथ से। तो इस दोहे में यही बात बताई गई है कि हे प्रिय, हंसी और क्रोध छोड़ दें और विवेक से अपने विचार से वर मांग, जिससे अब मैं नेत्र भरकर भरत का राज्याभिषेक देख पाऊं, अर्थात पूरी तरह से मैं भरत का राज्याभिषेक होता देख पाऊं। ये दशरथ जी कह रहे हैं, किससे कह रहे हैं? कैकेयी से कह रहे हैं। प्यारे मित्रों आगे देखेंगे, ये चौपाई आप देखेंगे कि जिए मीन वरु वार बिहीना, मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन प्यारे मित्रों। मीन का मतलब होता है मछली और वार का मतलब होता है जल। ध्यान देंगे कि मछली चाहे बिना पानी के जीती रहे, जिए मीन वरु वारि बिहीना, वारि बिहीना का मतलब बिना पानी के होना, अर्थात मछली चाहे बिना पानी के जीवित रहे, अर्थात जीती रहे। मनि बिनु फनिक, फनिक मतलब होता है सर्प प्यारे मित्रों। मणि और मणि का मतलब मणि होता है, सर्प के मणि होती है, तो मणि बिनु फनिक जिए दुख दीना। ध्यान देंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट चौपाई है प्यारे मित्रों कि मछली चाहे बिना पानी के जीती रहे और सांप भी चाहे बिना मड़ के दीन दुखी होकर जीता रहे, अर्थात सांप से मड़ छीन ली जाए तो उसका जीना बहुत ही दुखदाई हो जाता है प्यारे मित्रों। तो यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि मछली चाहे बिना पानी के जीती रहे और सांप भी चाहे बिना मड़ के एक दुखी और दीन रूप में होकर के जीता रहे, कहूँ स्वभाव न छल मन माही, परंतु मैं स्वभाव से ही कहता हूँ, अपने अप आदतगत रूप से कहता हूँ, मैं अपने स्वभाव से इस बात को कहता हूँ कि जीवन मोर राम बिनु नाही, कि जो मेरा जीवन है, जो मेरा, जो मैं जीवन जी रहा हूँ वो राम के बिना संभव नहीं हो पाएगा, अर्थात मेरा जीवन राम के बिना नहीं है, अर्थात राम के बिना मैं जीवित नहीं रह पाऊंगा। इस विचार को राजा दशरथ कैकेयी से प्रकट कर रहे हैं। प्यारे मित्रों, बहुत ही संवेदना से पूर्ण ये आपकी चौपाई है। आगे देखेंगे, ये आपका अगली चौपाई जो है प्यारे मित्रों, समझने का प्रयास करेंगे कि समुझ देख जिए प्रिया भी प्रवीणा, समुझ देख जिय प्रिया प्रवीणा, जीवन राम दरस आधीना। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन, हे चतुर प्रिय समुझ जिए, समुझ देख जिए प्रिया प्रवीणा, अर्थात हे चतुर प्रिय मन में समझ लो, देख लो, अर्थात मन में तुम जान करके समझ देख, देख, देख लीजिए और समझ लीजिए, अर्थात मन में समझ और देख लो, मेरा जीवन, जीवन राम दरस आधीना, जो मेरा जीवन है वो श्री राम के दर्शन के ही अधीन है, अर्थात श्री राम का दर्शन नहीं करूंगा, अर्थात राम का दर्शन नहीं करूंगा तो मेरा जीवन ही नहीं बच पाएगा, मैं जीवित ही नहीं रह पाऊंगा इस लोक में। प्यारे मित्रों, आगे देखेंगे, सुनि मृदु बचन कुमति अति जरई, राजा के कोमल वचन को सुन करके कुमति, कुमति यहाँ पर इसके लिए प्रयोग किया गया है, दुर्बुद्धि कैकेयी के लिए। प्यारे मित्रों, तो सुन मृदु वचन कुमति अति जरई, अर्थात इस कोमल वचन को सुन करके दुर्बुद्धि रूपी कैकेयी जो है, जो दुर्बुद्धि कैकेयी है वो अत्यंत जल रही है। सुन मृदु वचन कुमति अति जरई, अत्यधिक वो जर रही है, अर्थात वो अत्यधिक क्रोधित हो रही है। आगे देखेंगे, मनहु अनल आहुत घृत परई, बहुत ही इजी और बहुत ही सरल रूप से यहाँ पर गोस्वामी तुलसीदास जी ने बताने का प्रयास किया है प्यारे मित्रों कि मनहु अनल आहुत घृत परई, मानो अग्नि में घी की आहुति पड़ रही है। जैसे अग्नि यदि जल रही हो, उसमें घी की आहुति दी जाए तो अग्नि और प्रज्वलित हो जाती है और जलने लगती है। उसी तरह से कैकेयी जो है, जब राजा दशरथ इस बात को कह रहे हैं तो उसे ऐसा लग रहा है प्यारे मित-, मित्रों कि वो जो है पूरी तरह से जब अपनी बात को कह रहे हैं कि मैं, मेरा जीवन जो है राम के ही अधीन है, मैं उनके दर्श के बिना दर्श जीवित नहीं रह पाऊंगा। तो राजा के इस कोमल कोमल वाणी को सुन करके कैकेयी जो है अत्यंत जल रही है और यह बात उसको इस प्रकार से लग रही है जैसे अग्नि में घी पड़ रही हो, घी की आहुति दी जा रही हो। प्यारे मित्रों, यहाँ पे अग्नि जो है कैकेयी के क्रोध से तात्पर्य है और घी का पड़ना अर्थात जो वचन, जो विचार राजा दशरथ उसके समक्ष रख रहे हैं। आगे देखेंगे, कहाई करहूँ किन कोटि उपाया, कहाई करहूँ किन कोटि उपाया, अर्थात कैकेयी वो कहती है कहाई करो किन कोटि उपाया, इहाँ न लागहि राउर माया। यह बात कैकेयी कह रही है प्यारे मित्रों। कैकेयी कहती है कि कहाई करो किन कोटि उपाया, आप करोड़ों उपाय क्यों ना करें। कोटि का मतलब करोड़ों, कोटि उपाया अर्थात आप करोड़ों उपाय क्यों ना करें। यहाँ न लागहि राउर माया, रउर माया अर्थात यहाँ आपकी माया अर्थात आपकी चाल नहीं चलेगी, अर्थात आपकी बात को यहाँ कोई सुनने वाला नहीं है। प्यारे मित्रों, इस तरह से कैकेयी राजा दशरथ से कह रही है। आगे देखेंगे, देहु की लेहु अजस कर नाही, देहु की लेहु या तो मैंने जो मांगा है सो दीजिए। देहु, देहु का मतलब जो मैंने मांग लिया है आपसे, दो बार मांगा है तो आप या तो उसे दीजिए, और लेहु अजस कर नाही अर्थात जो मैंने आपसे मांगा है तो उसको आप या तो मैंने जो मांगा है उसको आप दीजिए, नहीं तो नाही करके आप यश लीजिए। यदि आप अजस कर नाही, यदि आप नाही कर देते हैं, उस वर को देने से इनकार कर देते हैं तो आप अपयश ले लीजिए, इसमें कोई मेरा दबाव नहीं है। कहीं कहीं कितने ही निष्ठापूर्वक, कितने ही चतुराई से इस बात को प्रकट कर रही है अपने राजा दशरथ से कि उनको इस बात का पूर्ण तरह से आभास हो जाए, क्योंकि वो एक सच्चे पुरुष के रूप में थे प्यारे मित्रों। और आप पढ़ चुके हैं, आप जान रहे हैं कि जो है वचन जो था, वचन के ही ये लोग पुजारी थे, जो भी कहते थे वो सत्य कहते थे और सत्य पर कायम रहते थे। प्यारे मित्रों, कि प्राण जाए पर वचन न जाई, ये जो है आपने पढ़ा है कि हमारे प्राण जाए पर हमारे वचन न जाए, जो भी मैं कहूँगा उसको करूँगा। ये जो है रघुकुल की रीति थी, नीति थी, तो उसी को कायम करना था दशरथ को भी, और उसी पर वो चल भी रहे थे। तो यहाँ देखेंगे कि देहूँ कि लेहूँ अजस कर नाही, मोहि न बहुत प्रपंच सुहाई। कैकेयी कहती है कि मुझे बहुत ज़्यादा प्रपंच बखेड़ा वगैरह पसंद नहीं आता, ये हमको अच्छा नहीं लगता। आपने जो देने को कहा है या तो मैंने जो मांगा है सो दे दीजिए, उस वर को दीजिए, नहीं तो उसका इनकार कर दीजिए, अर्थात ना ही करके आप क्या प्राप्त कर लीजिए, अपयश ले लीजिए। इस बात को कैकेयी कह रही है दशरथ जी से। आगे देखेंगे प्यारे मित्रों, राम साधु तुम साधु सयाने। राम साधु हैं, आप सयाने साधु हैं। क्या बात कह रही है प्यारे मित्रों कि राम साधु तुम साधु सयाने, यानी साधु होने पर भी सयाना होना, इसका मतलब चतुराई से भरी हुई बातें। तो राम तो साधु ही हैं, तुम साधु सयाने और तुम और सयाने साधु हो। ये कह कह कहती है, किससे कह रही है? दशरथ से। राम मातु भल सब पहचाने, और राम की माता भी भली हैं, मैंने सबको पहचान लिया है। क्या कह रही है कैकेयी प्यारे मित्रों, जिसको कि आकाश और पाताल कहीं पर भी ठहराया नहीं जा सकता है। आगे देखेंगे, जस कौशिला भोर भल ताका, कौशल्या ने मेरा जैसा भला चाहा है, जस कौशला भोर भल ताका, अर्थात जैसा कि कौशल्या ने मेरा भला जैस चाहा है, तस फल उन्हें ही देव कर साका, मैं भी उसी प्रकार से याद रखने योग्य उन्हें वैसा ही फल दूंगी। ये कैकेयी कह रही है, किसके प्रति कह रही है? कौशल्या के प्रति कह रही है प्यारे मित्रों, कि जस जैसे ही कौशल्या ने मेरा भला चाहा है, मैं उसी प्रकार से उन्हें वैसा ही फल प्रदान करूंगी, दूंगी। आगे देखेंगे प्यारे मित्रों, इसमें जो है कैकेयी और राजा दशरथ के बीच वार्तालाप का वर्णन बताया गया है, यही वार्तालाप चल रहा है इसमें। अब आगे आप देखेंगे अगला दोहा, ये अगला दोहा आपका है दोहा संख्या 33। इसमें आप देखेंगे, होत प्रात मुन बेस धरि, होत प्रात मुन भेष धरि, जो न राम बन जाहि, मोर मरन राउर अजस, नृप समझिए मन माहि।
मित्रों ध्यान देंगे, कैकेयी अपनी हट पर टिकी हुई है, पूरी तरह से अडिग है। वो राजा दशरथ से कहती है, देखेंगे इस दोहे के माध्यम से कि होत प्रात मुनि भेष धर, कि सवेरा होते ही मुनि का भेष धारण कर करके, होत प्रात मुनि भेष धर, अर्थात सवेरा होए, सवेरा होते ही, सुबह होते ही मुनि का भेष धारण कर करके, जो न राम बन जाए, यदि राम वन को नहीं जाते, मोर मरन तो क्या होगा हे राजन, तो निश्चय ही मोर मरन राज राउर अजस, तो निश्चय रूप से समझ लीजिए, जान लीजिए कि मेरा मरना होगा, अर्थात मेरा मर जाना होगा। अजस नृप समुझिए न मन माही, अर्थात तो निश्चित रूप से मेरा मरना होगा और आपका अपयस, यानी आपको अपयस की प्राप्ति होगी। यह कैकेयी बता रही है। पुनः देखेंगे इस दोहे को दोबारा प्यारे मित्रों कि सवेरा होते ही, सुबह होते ही यदि मुनि का भे-, मुनि का भेष धारण कर करके यदि राम वन को नहीं चले जाते हैं तो हे राजन, ये मैं निश्चित रूप से कहती हूँ, समझ लीजिए कि मेरा मरना होगा और आपका अपयस को प्राप्त करना होगा, यानी आप अपयस के भागी बनेंगे। यह बात कैकेयी दशरथ जी से कह रही है प्यारे मित्रों। आगे देखेंगे, अस कहि कुटिल भई उठ ठाढ़ी, और इतना ही नहीं कि इस बात को कह करके वो अपने स्थान पर स्थिर रहती। देख रहे, देखिए इसमें कि अस कहि कुटिल, प्यारे मित्रों ध्यान देंगे, अस कहि कुटिल भई उठ ठाढ़ी, ऐसा कह करके वो कुटिल कह के ही उठकर खड़ी हो गई, खड़ी हुई। मानहु रोष तरंगिन बाढ़ी, ऐसा लग रहा था कि मानो क्रोध की नदी उमड़ रही हो, यानी क्रोध की नदी बढ़ गई हो। प्यारे मित्रों, पाप पहाड़ प्रगट भई सोई, वो नदी पाप रूपी पहाड़ से प्रकट हुई है। नदियां प्राय प्यारे मित्रों पहाड़ से ही निकलती हैं। तो यहां पर बताया जा रहा है पाप पहाड़, पहाड़ का मतलब पहाड़, तो पाप पहाड़ प्रगट भई सोई, ऐसा लग रहा था कि वो नदी पाप रूपी पहाड़ से प्रकट हु-, प्रकट हुई है। कौन? कैकेयी। ध्यान देंगे प्यारे मित्रों, भरी क्रोध जल जाए न जोई, और क्रोध रूपी जल से भरी हुई है वो नदी। किससे भरी हुई है? पहाड़ रूपी पाप से प्रकट हुई है नदी, और क्रोध रूपी जल उसमें भरा हुआ है। ऐसा भयानक है कि वो किस रूप प्रकार से दिखाई पड़ रहा है? भरी क्रोध जल जाए न जोई, अर्थात देखी नहीं जाती, अर्थात उसको देखा नहीं जाता है, इसको हम देख नहीं पाते हैं प्यारे मित्रों। ऐसे पहाड़ रूपी पाप से निकली हुई वो नदी जो कि क्रोध रूपी जल से भरी हुई है, जिसको हम देखी नहीं जाती, अर्थात जिसको हम दिख, हमको दिखाई नहीं पड़ती, फिर भी वही रूप बताया गया है यहाँ पर कैकेयी के प्यारे मित्रों, ध्यान देंगे। आगे देखेंगे, दो वर कूल कठिन हट धारा, दोनों वरदान उस नदी के दो किनारे हैं। आध्यात्मिकता पर जाएंगे प्यारे मित्रों कि दो वर कूल कठिन हट धारा, जो नदी के दो कूल होते हैं तो दो कूल दो किनारे होते हैं, तो दोनों कूलों को दो वरदान के रूप में यहाँ पे प्रस्तुत किया गया है। तो देखेंगे दो वर कूल कठिन हट धारा, अर्थात दोनों वरदान उस नदी के दो किनारे हैं। दो वर कूल कठिन हट धारा, भंवर कुबरी बचन प्रचारा। कैकेयी का कठिन हठ ही उसकी जो है तीव्र धारा है, जो कैकेयी ने अपने हठ को कायम रखा है, हठ बना रखा है, वही जो है क्या है, उसकी तीव्र धारा है, बहाव है। और जो उसके जो, जो कूल हैं दो, वो क्या हैं, दो वरदान। प्यारे मित्रों ध्यान देंगे, ढाहत भूप रूप तर मूला, अर्थात ध्यान देंगे यहां पर कि वह क्रोध रूपी नदी ढाहत भूप रूप तरुमूला, अर्थात राजा दशरथ रूपी वृक्ष को क्या कर रही है, ढाहत भूप रूप तरुमूला, अर्थात ढहा रही है, गिरा रही है। जल प्रपात, जब जल भराव होता है तो वृक्ष गिर जाते हैं प्यारे मित्रों। तो यहाँ पर देखेंगे वो क्रोध रूपी नदी जो है क्या कर रही है कि राजा दशरथ रूपी वृक्ष की वो जड़ मूल से क्या हो रही है, ढहाती हुई विपत रूपी समुद्र की ओर चल पड़ी है। ढाहत भूप रूप तरमूला, चली विपत वारिध अनुकूला। वारिध का मतलब समुद्र की ओर चल रही है, अर्थात वो नदी जो क्रोध रूपी नदी है वो दशरथ रूपी वृक्ष को जड़ मूल से ढहाती हुई विपत्ति को, विपत्ति रूपी जो है समुद्र की ओर चल रही है। चली विपत्ति वारिध अनुकूला, अर्थात विपत्ति रूपी समुद्र की ओर बढ़ती चली जा रही है। ये यहाँ पर भाव स्पष्ट हो रहा है प्यारे मित्रों। आगे देखेंगे, लखी नरेश बात कुर सांची, राजा ने समझ लिया। लखी का मतलब होता है देख लेना, समझ लेना। तो लखी नरेश बात कुर सांची, तिये मिस मीच शीस पर नाची। राजा ने समझ लिया, राजा बुद्धिमान थे, उन्होंने इस बात को समझ लिया कि बात सचमुच वास्तव में क्या है, सच्ची है।
लखी नरेश बात कुल सांची, तिय मिस मीच शीस पर नाची। अर्थात बात सच्ची है, स्त्री के बहाने मेरी मृत्यु ही सिर पर नाच रही है। क्या बात आ रही सामने? राजा दशरथ क्योंकि बुद्धिमान राजा थे प्यारे मित्रों, तो राजा दशरथ सारी बातों को सुनकर के समझ गए और तिय मिस मीच शीस पर नाची, और उसके पश्चात पश्चात उनको ये भी समझ आ गया कि स्त्री के बहाने मेरी मृत्यु ही सिर पर नाच रही है। शीस पर नाची का मतलब मेरे सिर पर कौन नाच रहा है, मेरी मृत्यु नाच रही है। इस बात को यहाँ पर स्पष्ट किया जा रहा है प्यारे मित्रों। प्यारे मित्रों देखेंगे आगे, लखी नरेश बात कुल सांची, तिय मिस मीच शीस पर नाची। इस चौपाई के पश्चात हम देखेंगे प्यारे मित्रों, गही पद विनय, गही पद विनय कीन बैठारी, जन दिनकर कुल होश कुठारी। अर्थात राजा दशरथ यहाँ पर तदंतर जो है कैकेयी के चरण पकड़ करके गही पद विनय यानी कैकेयी के चरण को वो पकड़ लेते हैं। प्यारे मित्रों देखिए क्या मनोदशा, क्या स्थितियां यहाँ पर बताई जा रही हैं। गही पद विनय, विनय पूर्वक विनम्रता के साथ वो चरण को पकड़ते हैं। कीन बैठारी, अर्थात राजा दशरथ जो है कैकेयी के चरण पकड़ करके उसे बिठाकर विनती की। गही पद विनय कीन बैठारी, अर्थात राजा दशरथ ने कैकेयी के चरण को पकड़ करके और उससे क्या किया, विनय विनतिया विनती की, याचना की। क्या याचना की प्यारे मित्रों? जन दिनकर कुल होश कुठारी, कि तू सूर्यकुल, दिनकर का मतलब होता है सूर्यकुल, रघुवंश, अर्थात तू सूर्यकुल रूपी वृक्ष के लिए कुल्हाड़ी मत बन जा। जन दिनकर कुल होश कुठारी, कुठारी का मतलब होता है कुल्हाड़ी, अर्थात तुम सूर्यकुल के लिए कुल्हाड़ी का कार्य मत कर, अर्थात तू कुल्हाड़ी मत बन, ऐसा कहते हैं राजा दशरथ। प्यारे मित्रों कैकेयी के चरण को पकड़ करके विनम्रता पूर्वक इस बात को कह रहे हैं कि तू जो है सूर्यकुल के लिए जो है, जो सूर्यकुल का जो वृक्ष है उस वृक्ष के लिए तू कुल्हाड़ी का कार्य मत कर, अर्थात कुल्हाड़ी मत बन। आगे देखेंगे प्यारे मित्रों, मांगु माथ अब ही देव तो ही। क्या कह रहे हैं कि मांगु माथ अब ही देव तो ही, अर्थात तू मेरा मस्तक मांग ले। मांग माथ, माथ का मतलब मस्तक, मांग माथ अब ही देव तो ही, अर्थात तू मेरा मस्तक मांग ले।
मैं तुझे जो है अभी दे दूंगा, अब ही देऊं तो ही, यानी तुरंत तुम मेरा मस्तक मांग ले, सिर मांग ले, मैं तुम्हें अभी ही उसे दे दूंगा। राम विरह जन मारिश मोही, पर राम के विरह में मुझे मत मार, ऐसा दशरथ जी कह रहे हैं कैकेयी से। प्यारे मित्रों, बहुत ही स्थितियां यहाँ पर मनोयोग से दिखाई पड़ रही हैं, यानी एक ऐसी स्थिति प्रकट हो रही है जो एक मनोवेग को उपस्थित कर रही है। प्यारे मित्रों, कि तू मेरा सिर ले ले, अर्थात मेरे मस्तक में मस्तक को देने को तैयार हूँ, मैं अपने सिर को तुझे अभी दे दूं, पर राम के विरह में मुझे मत मार। राम विरह जन मारिस मोही, राखु राम कहूँ जहि तेहि भांति। देखेंगे आगे कि जिस किसी भी प्रकार से, किसी भी तरह से हो तो राम को रख ले, राम राखु राम कहूँ जहि तेहि भांति, तो जिस भी प्रकार से चाहे, किसी भी प्रकार से चाहे तो राम को रख ले, नाही तजरी जन्म भर छाती, नहीं तो जन्म भर तेरी छाती जलेगी, तुम्हारा हृदय जलेगा। प्यारे मित्रों, दशरथ का कहना है कि तू राम को किसी भी प्रकार से हो तो राम को रख ले, अर्थात एक सेवक के रूप में रख ले। इस राज्य में भरत को ही राज्य सिंहासन मिलेगा, भरत को ही राज्य में देने को तैयार हूँ, राम उनके सेवक के रूप में रहेंगे। परंतु यदि तुम ऐसा नहीं करती है तो जन्म भर तेरी छाती क्या होगी, जलेगी। किसके लिए जलेगी? इस कार्य के लिए जलेगी, इस विरह के लिए जलेगी, राम के विरह के लिए जलेगी, यदि राम तुमसे दूर हो जाएगा। प्यारे मित्रों, ध्यान देंगे, बहुत ही मार्मिक कथन इस चौपाई में आ रहा है। इसमें जो है दोनों वरदान को नदी के दो किनारे के रूप में बताया गया है। राजा दशरथ का राम मोह दर्शाया गया है। इसमें राजा दशरथ राम के प्रति अपने मोह को दर्शा रहे हैं। विशेष में हम यही जानेंगे। इसके पश्चात देखेंगे अगला दोहा जो आपका है कि देखी व्याधि असाध नृप परो धरन धुन माथ। क्या बात कहा है कि राजा ने देखा, असाध का मतलब होता है ऐसा रोग जिसका निदान न हो पावे, जो ठीक न हो पावे। प्यारे मित्रों, देखी देखी व्याधि असाध नृप परो धरन धुनि माथ। राजा ने देखा कि रोग असाध्य है, इससे छुटकारा नहीं पाया जा सकता। कैसा रोग? राम के विरह रूपी रोग कैकेयी ने जो मांग लिए हैं, राम को हमसे दूर जाना है, तो यहाँ पर ध्यान देंगे कि देखी व्याधि असाध नृप परो धरन धुनिमाथ। राजा ने देखा कि रोग असाध्य है, तब वे अत्यंत अंतर्वाणी से परो धरन धुनिमाथ, वो धरणी पर पड़ गए, पृथ्वी पर पड़ गए, जमीन पर गिर पड़े और उसके पश्चात कहत परम आरत बचन राम राम रघुनाथ। धरण पर पड़ जाते हैं, गिर जाते हैं दशरथ जी और कहते हैं हा राम। कहत परम आरात, आरात का मतलब, आरत का मतलब होता है पुकारना। तो यहाँ पर हा राम हा रघुनाथ कहते हुए सिर पीट करके बचन राम राम रघुनाथ, अपने सिर को पीट पीट करके जमीन पर गिरते हुए वो बार बार जो है हा राम हा राम हा रघुनाथ यह वचन पुकार रहे हैं। इस दोहे में इस स्थिति का वर्णन किया गया है प्यारे मित्रों। आगे देखेंगे, व्याकुल, व्याकुल राउर शिथिल सब गा, गाता, व्याकुल राउद शिथिल सब गाता, करिन कलप तरु मनहु निपाता। राजा व्याकुल हो गए हैं, पूरी तरह से उनका शरीर जो है शिथिल पड़ गया है। शिथिल सब गाता, पूरा शरीर ही क्या हो गया है, शिथिल हो गया है प्यारे मित्रों। व्याकुल राउद शिथिल सब गाता, शरीर के सब अंग क्या हो गए हैं, शिथिल हो गए हैं, मड़ासन की स्थिति आ गई है। व्याकुल राउद शिथिल सब गाता, किरिन करिन कलप तरु मनहु निपाता। अर्थात राजा दशरथ पूरी तरह से व्याकुल हो गए हैं, पूरा शरीर उनका शिथिल पड़ गया है। मानो करिन, करिन का मतलब होता है मित्रों हथनी, कि मानो हथनी ने कल्प तरु, कल्प तरु का मतलब होता है कल्प वृक्ष, अर्थात मानो हथनी ने कल्प वृक्ष को उखाड़ फेंका है। निपाता मनहु निपाता, ध्यान देंगे यहाँ पर कि मानो हथनी ने क्या किया है, कल्प वृक्ष को उखाड़ फेंक दिया है। यहाँ पे कल्प वृक्ष से तात्पर्य राजा दशरथ से है और हथनी से तात्पर्य है कैकेयी से। तो उस कैकेयी रूपी हथनी ने कल्प वृक्ष रूपी राजा को उखाड़ करके फेंक दिया है। जब वृक्ष जड़ से उखड़ जाता है तो उसकी ढाक पात सारे क्या हो जाते हैं, शिथिल हो जाते हैं। उसी तरह से राजा दशरथ के शरीर के प्रत्येक अंग जो हैं वो पूरी तरह से शिथिल हो गए हैं प्यारे मित्रों। और क्या शिथिलता दिखाई पड़ रही है, कंठ सूख मुख आव न बानी, उनका गला, उनका कंठ सूख गया, मुख से बात नहीं निकलती, कुछ कह नहीं पा रहे हैं। कंठ सूख मुख आव न बानी, जनु पाठीन दीन बिन पानी। ऐसा लग रहा था कि मानो पानी के बिना पहना नमक मछली तड़प रही हो, अर्थात पानी के बिना बाहर पड़ी हुई जो पढ़ना मछली होती है, पढ़ना नामक मछली होती है, वो क्या है, मछली तड़प रही हो। जैसे कि पानी से निकाल दी जाए, मछली को निकाल दिया जाए प्यारे मित्रों, तो जन पाठीन, पाठीन का मतलब पढ़ना मछली जो होती है, जन पाठीन दीन बिन पानी, अर्थात जैसे ऐसा लग रहा था कि जो है मानो पानी के बिना पहिना नामक मछली तड़प रही हो। इस तरह से दृश्य यहाँ पर उपस्थित हो रहा है। My dear friends, बहुत ही डीपली आपको समझना होगा, पूरी तरह से जानना होगा, आप अच्छी तरीके से समझ पाएँ, लिख पाएँ, यही हमारा उद्देश्य है। अब आप देखेंगे इस चौपाई में, पुनि कहा कटु कठोर कैकेयी, पुनि कहा कटु कठोर कैकेयी। इस पर भी देखिए आगे क्या हो रहा है कि कैकेयी फिर कड़वे और कठोर वचन बोली। कैकेयी शांत नहीं है। पुनि कहा कटु कठोर कैकेयी, पुनः जो है कैकेयी ने कड़वे और कठोर वचन कहा। मनहु धाय महु माहुर देई, मानो घाव में जहर भर रही हो। जैसे कोई घाव हो गया है तो उस घाव में जहर को भर रही हो। क्या कहती है? जो अंतहु अस करतब रहु, जो अंत में ऐसा ही करना था। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन प्यारे मित्रों, ध्यान देंगे। जो अंतहु अस करतब रहु, अर्थात जो आपको अंत में ऐसा ही करना था, जो आप कर रहे हैं, उसके कहने का मतलब सारी नौटंकी है, सारा दिखावा है, ढोंग है, आप जो भी कर रहे हैं वास्तविक नहीं है। जो अंतहु अस करतब रहु, कैकेयी कहती है जो अंत में ऐसा ही करना था आपको, तो भागु भागु तुम कहीं बल कहो। तो आपने, भाग का मतलब होता है प्यारे मित्रों, भाग का मतलब मांग, तो आपने मांग मांग किस बल पर कहा था? भाग भाग तुम के बल कहो, जब आपको इस तरह से अंत में यही करना था तो आपने मांग मांग किस बल पर कहा था कि मांगिए मांगिए मैं देने को तैयार हूं, लीजिए। कौन सा वर मांग रही हो, क्या मांग रही हो? ध्यान देंगे मित्रों। आगे देखिए, दुई की होई एक समय भुआला, दुई की होई एक समय भुआला, हंसब उठाए फुलाउब माला। हे राजा, हे राजन, ठहाका मारकर हंसना, दुई की होए एक समय भुआला, हंसब उठाए फुलाउब माला। हे राजन, ठहाका मारकर हंसना और गाल फुलाना, हंसब उठाए फुलाउब माला। गाल फुलाना, गाल फुलाने का मतलब नाराज हो जाना, ठहाका मारकर हंसने का मतलब प्रसन्नता को व्यक्त करना। तो हे राजन, ठहाका मारकर हंसना और गाल फुलाना, दुई की होए एक समय भुआला, क्या ये दोनों एक साथ हो सकते हैं? ये लाइन चौपाई का अग्रभाग, आगे का भाग, ये आपको बाद में एक्सप्लेन करना है प्यारे मित्रों। पहले आपको ये बताना है, हंसब उठाए फुलाओ बाला, कैकेयी कहती है राजन, ठहाका मारकर हंसना और गाल फुलाना, क्या ये दोनों एक साथ हो सकते हैं? कि नाराजगी और खुशी दोनों एक साथ नहीं हो सकते। कैकेयी क्या समझाने का प्रयास कर रही है, देखेंगे मित्रों। दान कहाउब, दान कहाउब और कृपनाई, होय की खेल खे कुशल रोताई। दानी भी कहाना, कहना अर्थात एक दानी भी कहाना अपने आप को, दान कहाउब और कृपनाई और कंजूसी भी करना, यानी एक तरफ जो है कि मैं बहुत दानी हूँ, दूसरी तरफ कंजूसी भी की जाए। होय कि खे कुशल रोताई, क्या राजपूती में क्षेम कुशल भी रह सकती है? क्या इस तरह से करने वाला जो है क्षेम कुशल से रह सकता है कि दान भी करने के लिए दानी भी कहा जाए और उसमें कृपणाई भी वो रखे, तो क्या ऐसा व्यक्ति जो है एक कुशल व्यक्ति के रूप में कहा जा सकता है? जैसे कि वो बता रही है कि होय खे कुशल रोताई, कि जैसे रण क्षेत्र में लड़ाई भी बहादुरी से की जाए और कहीं चोट खरोंच भी न लगे, तो दोनों तरह से ये चीज़ें कहाँ भला संभव हो सकती हैं। कैकेयी क्या समझाने का प्रयास कर रही है, उसकी बुद्धि में क्या उसका विचार आ रहा है, उसको क्या सोच आ रहा है, ये बात यहाँ पे समझना है प्यारे मित्रों।
कैकेयी किसी भी प्रकार से राजा के मर्म को समझने को तैयार नहीं है। वो बार बार जो है उसको उभारने का प्रयास कर रही है। आगे देखेंगे, छाड़हु बचन कि धीरज जान जन अबला जिम करुणा करो। ध्यान देखिए प्यारे मित्रों, कैकेयी यहाँ पे इस बात पर दृढ़ है, पूरी तरह से वो कह रही है कि आप जो है दा छाड़हु बचन, या आपका जो अगला दोहा इस चौपाई है इसमें देखेंगे, छाड़हु बचन की धीरजु जनि अबला जिम करुणा करहु, तनु प्रिय तनय थाम धरती धरनी सत्य संधि कहूँ निर्ण संवरनी। यहाँ पे देखेंगे कैकेयी ही इस बात को कह रही है कि यह तो वचन छोड़ दीजिए, जो आपने कहा है छाड़हूँ वचन, उस वचन का आप त्याग कर दीजिए, या धैर्य धारण कीजिए। छाड़हूँ वचन की धीरज, या तो आप धैर्य धारण कीजिए या जो आपने कहा है उस वचन को आप त्याग दीजिए। जनि अबला जिम करुणा करहूँ, यो असहाय स्त्री की भांति, अबला का मतलब होता है ऐसी स्त्री जिसका कोई मददगार ना हो, या जो है आप असहाय स्त्री की भांति रोइए पीटिए नहीं। आप इस तरह से जो कह रहे हैं, विलाप कर रहे हैं, जन अबला जिम करुणा करहूँ, अर्थात एक अबला स्त्री की तरह आप इस तरह से विलाप मत कीजिए, ये आपको शोभा नहीं दे रहा है, शिक्षा दे रही है कि प्यारे मित्रों ध्यान देंगे यहाँ पर। तनु प्रिय तनय थाम धरनी, अर्थात सत्य संग कहूँ नृप निर्ण संवरणी, अर्थात सत्यव्रती के लिए तो शरीर, स्त्री, पुत्र, घर, धन और पृथ्वी, इतनी बातें बताई है कैकेयी ने। सत्य संग कहूँ निर्ण समधरणी, तनु तनु प्रिय तनय थाम धरणी, ये पांच चीजें बताई गई हैं प्यारे मित्रों। नोट करने की बातें हैं कि सत्यव्रती जो, जो सत्यव्रती लोग होते हैं उनके लिए तो शरीर, तनु का मतलब शरीर, प्रिय, प्रिय का मतलब स्त्री, तनय, तनय का तात्पर्य पुत्र से है, धाम, थाम, थाम का मतलब घर, धरनी धन और पृथ्वी, धरनी का मतलब पृथ्वी, सब जो है तिनके के बराबर कहे गए हैं। सत्य संग कहूँ निर्ण संवरणी, निर्ण का मतलब तिनके के समान ये सब होते हैं। जो कैसे लोग होते हैं, जो प्यारे मित्रों जो प्रतिज्ञ व्यक्ति होते हैं, एक धैर्य प्रतिज्ञवान व्यक्ति के लिए कह के ही बता रहे, जो सत्यव्रती होते हैं उनके लिए स्त्री, पुत्र, धन, घर, पृथ्वी, ये सब जो है तिनके के समान होते हैं। इस बात की शिक्षा कैकेयी राजा दशरथ को दे रही है। मित्रों, कैकेयी यहाँ पर सतधर्म की बात राजा दशरथ से कह रही है, उसी का वर्णन किया गया है इसमें। विशेष के रूप में आप यही लिखेंगे प्यारे मित्रों। अब हम इसके पश्चात दोहा संख्या 35 की व्याख्या कर रहे हैं प्यारे मित्रों, आप समझने का प्रयास करेंगे। इसमें जो है प्रसंग जो आपका है ये पूर्ववत ही रहेगा। कैकेयी और राजा दशरथ के बीच की बातें हैं इसमें। अब आप देखेंगे दोहे को, मरम बचन सुन राव कह, मरम बचन सुन राव कहा, कहूँ कहूँ रोष न तोर, लाग्यो तो ही पिशाच जिमि, कालु कहावत मोर। देखेंगे इस दोहे को, कैकेयी के मर्म भेदी वचन, अर्थात मर्म वचन जो कैकेयी ने कहा है, कैकेयी के मर्म भेदी वचन सुनकर के राजा ने कहा, मर्म वचन सुन राउर राव कह कहु कहु रोष न तोर। अर्थात कैकेयी के इस मर्म भेदी वचन को सुनकर के राजा ने कहा कि तू जो चाहे कह, कह कहु कहु रोष न तोर, अर्थात तू जो चाहे वो कहे, बोल, तेरा कुछ भी दोष नहीं है। मरम वचन सुन राव कहा, कहु कहु रोष न तोर। रोष का मतलब दोष। प्यारे मित्रों समझेंगे इसको, ये दोष से तात्पर्य है रोष। तो राजा दशरथ कह रहे हैं कि कहिए कहिए, जो कुछ तुमको मरम वचन कहना है वो कहती रहिए, कहिए, इसमें तुम्हारा कुछ भी दोष नहीं है। लाग्यो तो ही पिशाच जिमि, मेरा काल लाग्यो तो ही पिशाच जिमि, काल कहावत मोर, अर्थात मेरा काल मुझे मानो पिशाच होकर लग गया है, वही तुझसे यह सब कहला रहा है, तू नहीं कहती है। प्यारे मित्रों ध्यान देंगे, राजा दशरथ के मर्म को समझने का प्रयास करेंगे। राजा दशरथ कहते हैं नो कंप्लेंट, कोई शिकायत नहीं है। ये मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरा काल मुझे मानो पिशाच होकर के लग गया है, वही मुझसे ये सब कह रहा है, तू नहीं कह रही है। अब चौपाई की ओर चलेंगे, देखेंगे मित्रों, चाहत न, हाँ देखेंगे इस चौपाई को, चाहत न भरत चाहत न भरत भूपति ही भोरे, विधि बस कुमत बसी जिए तोरे। क्या बात कहा है कि भरत जो, भरत तो भूल कर भी राजपत नहीं चाहते, चाहत न भरत भूप भूपति ही भोरे, अर्थात भरत को तो जरा भी इच्छा नहीं है राजपद की, वो नहीं चाहते हैं। विधि बस कुमति बसी जे तोरे, अर्थात होनहार बस तेरे ही जी में कुमति आग बसी है, अर्थात एक होनी के रूप में तुम्हारे अंदर ये बात आ गई है कि भरत को राज तिलक दिया जाए और भरत को इसके विषय में भूल कर भी राजपद का की चाह नहीं है, उनको किसी प्रकार की इसकी चाहत नहीं है। सो सब मोर पाप परिणामु। आगे देखिए, ये सब कुछ जो है मेरे पापों का परिणाम है, रिजल्ट है। राजा दशरथ कह रहे हैं सो सब मोर पाप परिणामु, अर्थात ये सब मेरे जो है पाप का ही परिणाम है, ये तुम्हारा इसमें कोई दोष नहीं है। भयउ कुठाहर जहि विध बामू। देखेंगे मित्रों, जिससे कुसमय में अर्थात बेमौके पर विधाता विपरीत हो गया है, अर्थात भयउ कुठाहर जहि विध बामू, विधि बामू का मतलब भाग्य विपरीत हो गया है। अर्थात यहाँ पर कह रहे हैं कि ऐसा लग रहा है कि जिससे कुसमय में विधाता जो है हमसे विपरीत हो गया है। तो यहाँ पर ध्यान देंगे, दशरथ जो है इस तरह से कैकेयी से बता रहे हैं, कह रहे हैं, सुबस बसी फिर अवध सुहाई, अर्थात उजड़ी हुई ये सुंदर अयोध्या फिर भली भांति बसेगी। सुबह, सुबह का मतलब अच्छी तरह से बस जाना, सुबह से बसी फिर अवध सुहाई, ये उजड़ी हुई अयोध्या पुनः भली भांति बसेगी। सब गुण धाम राम बड़ाई, और समस्त गुणों के धाम श्री राम की प्रभुता भी होगी, अर्थात श्री राम की प्रभुता भी इस अयोध्या में दिखाई पड़ेगी। समस्त गुणों से जो युक्त है, सब गुण धाम राम बड़ाई, तोर कलंक मोर पछताऊ। देखेंगे प्यारे मित्रों, मरहु न मारिहि न जाई है काऊ, अर्थात ये सारी चीजें होंगी, सारी चीजें दिखाई पड़ेंगी। अयोध्या के उजाड़ के पश्चात ये सुंदर अयोध्या फिर भली भांति बसेगी और समस्त गुणों के खान धाम जो हैं राम, श्री राम की प्रभुता भी होगी।
तोर कलंक मोर पछताऊ, मरहु न मरिहि मिरिहि न जाई है काऊ। सब भाई उसकी सेवा करेंगे और तीनों लोकों में श्री राम की बड़ाई होगी, परंतु तोर कलंक मोर पछताऊ, केवल तेरा कलंक और मेरा पश्चाताप मरने पर भी नहीं मिटेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन प्यारे मित्रों, सारी चीजें पुनः होंगी, समाज वैसा देखेगा, परंतु तोर कलंक मोर पछताऊ, केवल जो है तेरा जो कलंक है और मेरा जो पश्चात पछतावा है मरने पर भी मिटने वाला नहीं है। मरहु न मिरिहि न जाई है काऊ, ये मर जाने के पश्चात भी मिटने वाला नहीं है। लोग ऐसा कहेंगे, यह राजा दशरथ कह रहे हैं प्यारे मित्रों। अब मुझे तो अच्छा लगे, जो तुझे अच्छा लगे तो वही कर। अब तो ही नीक लाग कर सोई, जो तुम्हें अच्छा लग रहा हो भाई वही तू कर। लोचन और बैठ मुँह गोई, जो तुम्हें अच्छा लग रहा हो, जो तुम समझ पा रही हो ठीक से, वही तू कर, मैं तुझको विवश नहीं कर रहा हूँ। मुंह छिपाकर मेरी आंखों की ओर ओट जा, अर्थात तू मुंह छुपाकर, अर्थात मुंह को छिपा करके मेरी आंखों की ओट बैठ, अर्थात मेरे सामने से हट जा। देखिएगा, अब तो ही नीक लाग कर सोई, लोचन और बैठ मोह गोई। ध्यान देंगे प्यारे मित्रों, राजा दशरथ कह रहे हैं अंत में कि तू मुझे मुंह ना दिखा, जो तुम्हें अच्छा लगे वही तू कर। इसके पश्चात देखेंगे प्यारे मित्रों, जब लग जियो कहां कर जोरी। ध्यान देंगे इस चौपाई पर कि मैं जब तक, मैं हाथ जोड़कर कहता हूं, जब लग जियो कहां कर जोरी। कहां कर जोरी का मतलब मैं हाथ को जोड़ करके कहता हूं कि जब तक मैं जीता हूं तब लग जन कछु कहस बहोरी, तब तक फिर कुछ ना कहना, अर्थात मुझसे ना बोलना। Most important very interesting line प्यारे मित्रों, बहुत ही हृदय को बेध देने वाली बात है। राजा दशरथ मरणासन्न स्थिति में पड़े हुए हैं और वो कह रहे हैं कि जब तक मैं जीऊं, क्षण मात्र का जीना है उनका, कि जब तक मैं जीऊं पुनः इस बात को तुम ना कहना।
अर्थात मुझसे ना कहे न बोलना, क्योंकि अंत में मृत्यु के समय में जो भी चीज़ें सुनाई जाती हैं, बताई जाती हैं, वो हमेशा के लिए उसके हृदय में उसके प्राण पखेरु के साथ रहते हैं। प्यारे मित्रों, तो यहाँ पर राजा दशरथ ये बताने का प्रयास कर रहे हैं, कह रहे हैं कि अब इन बातों को तो पुनः न दोहरा, क्योंकि मेरी स्थिति मरणासन्न स्थिति है। तो यहाँ पर फिर पछतई हैं अंत अभागी, मारिस गाय नहारू लागी। अरे अभागिनी, फिर तू अंत में पछताएगी, जो तू नहारू अर्थात एक गाय के समान के लिए गाय को मार रही है, तो एक जो तरह से जो है गाय की हत्या कर रही है, इसलिए तू बार बार पछताएगी, पश्चाताप करेगी, तुम्हारा पश्चाताप तुझसे अलग नहीं होगा। मैं तो जा ही रहा हूँ, मैं तो मृत्यु की गोद में बैठा ही हूँ। प्यारे मित्रों, ध्यान देंगे, इस चौपाई में राजा दशरथ की दशा का वर्णन है। कलंक मरने पर भी नहीं मिटता, यह बात बताया गया है इसमें कि मर जाने के पश्चात भी कलंक आपका आपसे अलग नहीं होता है। इसलिए हमें कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे कम से कम मर जाने के पश्चात लोग हमें कलंकित न कह पावें। इस संदेश को राजा दशरथ के माध्यम से कैकेयी को दिया जा रहा है। प्यारे मित्रों, यह शिक्षाप्रद भी है, हम लोगों के जीवन के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसी के साथ मैं चाहूँगा कि आप चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करेंगे तथा अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करेंगे, जिससे हर किसी के पास हमारा वीडियो पहुंच पावे और सारा स्टूडेंट जो भी लोग हैं, जो भी बी एस 1st semester में हिंदी काव्य को लिए हुए हैं, वो इसको समझ पावें। तो इसी के साथ मैं चाहूँगा कि चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें तथा अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करेंगे। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। अगले वीडियो में मैं आपको इसके थर्ड पार्ट को बताने का प्रयास करूंगा। नमस्कार।